हेलो दोस्तों, कैसे हो? मैं हूं अश्विन और स्वागत है आप सबका Hindi chess videos में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम चेस के दो महारथियों के बीच में खेली गई हुई एक काफ़ी सुंदर गेम देखेंगे, जो कि Akiba Rubinstein versus Emanuel Lasker के बीच में खेली गई थी। इस गेम में Emanuel Lasker ब्लैक पीसेस के साथ खेल रहे हैं और आपको पता ही होगा कि Emanuel Lasker जो है वो लगातार 27 सालों तक वर्ल्ड चैंपियन रहे थे, अठारह सौ चौरानवे से लेकर 1921 तक। जबकि Akiba Rubinstein दोस्तों एक ऐसे प्लेयर है जो वर्ल्ड चैंपियन बनने के पूरे जो है वो दावेदार थे, मतलब वो वर्ल्ड चैंपियन मटेरियल ही थे, बट कभी जो है वर्ल्ड चैंपियन बन नहीं पाए अनफॉर्चुनेटली। वो इन दोनों के बीच में ये जो है पहली गेम थी जिसमें Akiba Rubinstein ने काफ़ी सुंदर गेम खेली और ओके Emanuel Lasker को बीट किया। बट ओवरऑल स्कोर अगर देखा जाए तो अभी भी जो है Emanuel Lasker ने Akiba Rubinstein को 2-1 से क्लासिकल गेम में बीट किया है विथ 4 ड्रॉ, मतलब टोटल 7 एनकाउंटर हुए जिसमें से 2 Emanuel Lasker ने विन किए, एक अकीबा ने। सो आइए देखते हैं उन दोनों के बीच में खेली गई हुई पहली गेम, जहां पे Akiba Rubinstein ने गेम की शुरुआत डी फोर से की, and now d five, knight f three, knight f six, c four, e six, queen's gambit decline, and now bishop g five, c five, c captures d five, e captures d five, knight to c three, c captures on d four, knight captures on d four, and now knight to c six. जबकि उसी पोजीशन में पहले जो है बिशप ई सेवन खेलना ज़्यादा अच्छा था, ऐसा जो है वो Emanuel Lasker ने कमेंट किया था, क्योंकि नाइट सी सिक्स की वजह से अब क्या हुआ E three and then bishop B five आ गया। सो यहाँ पे अब बिशप ई सेवन खेला गया। एंड now दोस्तों बिशप टू बी फाइव, और ये एक ऐसी पोजीशन है जिसमें आपको जो है बिशप टू डी सेवन खेलना फोर्स है। आप इस पोजीशन में क्वीन टू डी सेवन नहीं खेल सकते, अदरवाइज उधर जो है क्वीन टू ए फोर काफ़ी स्ट्रॉन्ग है। नेक्स्ट मूव में जो है knight captures on C six आ रहा है। सो यहाँ पे आपको ए सिक्स खेलना पड़ेगा, जिस केस में मिनिमम वाइट को जो है एक पॉइंट तो मिलेगा ही मिलेगा, राइट। और इवन वो जो है knight captures on C six के लिए भी जा सकता है, जिस केस में pawn captures on B five के बाद क्वीन कैप्चर्स रुक आ रहा है। सो बेसिकली वाइट की पोजीशन वहाँ पे काफ़ी अच्छी हो जाती। और उसी तरह से बिशप टू बी फाइव के बाद से आप जो है यहाँ पे क्वीन सी सेवन खेलते हो, but then bishop capture F six, bishop captures and then knight captures on D five जो है यहाँ पे एटलीस्ट आपको एक पॉन मिल रहा है। और क्वीन एफ आई चेक में आप क्या कर सकते हो, even king F one, okay king F one भी खेल सकते हो, यस, because bishop जो है अभी भी प्रोटेक्टेड है। और दूसरी चीज़ आप सेम नाइट जो है वो बैक भी ले जा सकते हो, knight to C three, right. So okay bishop to B five के बाद बिशप टू डी सेवन खेलना force, and now bishop capture F six, bishop capture F six and now knight captures on D five. So इस तरह से वाइट को एक यहाँ पे पॉन मिला, बट ये पॉन जो है दोस्तों वो एक्चुअली ब्लैक को वापस मिल सकता है। Bishop captures D four, E captures D four and now Emanuel Lasker ने यहाँ पे क्वीन टू जी फाइव खेला। और अभी जो है G two pawn and okay knight दोनों पे अटैक है, और से आप जो नाइट ई थ्री खेलते हो जी टू पोन को सपोर्ट देने के लिए, then bishop जो है आपका अंडर अटैक है। सो पहले bishop captures on C six. So अब जो है queen capture G two possible नहीं है, क्योंकि उसमें नाइट टू सी सेवन या knight F six check and then आपको जो है क्वीन मिल रही है।
राइट। इसीलिए पहले bishop captures on C six और अब जो है नाइट टू ई थ्री। और इस पोजीशन में Emanuel Lasker ने लॉन्ग कैसल खेला और उन्हीं के वर्ड में बोले तो वो बोलते हैं ये केयरलेस मूव है, ये मूव अच्छी नहीं है, क्योंकि इधर जो है नाइट ई थ्री के बाद आप bishop captures on G two खेल सकते थे, क्योंकि रुक टू जी वन के बाद क्या हो रहा है, simply queen to F five check आ रहा है and after queen D two यहाँ पर जो है क्वीन एक्सचेंजेस हो सकती है and then bishop to E four खेला जा सकता है। और अब जो है रुक कैप्चर्स ऑन जी सेवन अच्छा नहीं है क्योंकि उसमें बिशप जी सिक्स में रुक ट्रैप हो जाएगा और उसके बाद किंग एफ एट, सो उल्टा ब्लैक जो है विन हो जाएगा, राइट। और अगर देखा जाए अब ध्यान से तो मटेरियल जो है दोस्तों बोर्ड पे इक्वल हो चुका है, सो ये पोजीशन जो है अब तीनों रिजल्ट के लिए ओपन है। बट गेम में चलते हैं जहाँ पे नाइट टू ई थ्री के बाद लॉन्ग कैसल खेला गया एंड now castling short, और अब ये पॉन जो है अब परमानेंट हो चुका है। यहाँ पे rook H two E eight Emanuel Lasker ने खेला, सो उनकी थ्रेट है दोस्तों अब rook captures E three and then जो है जी टू पे मेट हो रही है। So rook to C one यहाँ पे Akiba Rubinstein ने खेला। उनका पॉइंट देखिए कि रुक कैप्चर्स ई थ्री के बाद सिंपली जो है rook captures on C six. So पहले तो जो है चेकमेट मटेरियल था उसको जो है बोर्ड से आप रिमूव कर रहे हो और उसके बाद यहाँ पे आप कैप्चर कर सकते हो। सो आप यहाँ पे सोच रहे हो कि उसमें जो है एक पॉन मिल जाएगा ना, एक नहीं शायद दो पॉन उधर मिल सकते हैं। पर दोस्तों यहाँ पे इन बिटवीन मूव एक है, देखिए यहाँ पे B captures on C six के बाद Akiba Rubinstein ने खेला queen to C one. Of course हम जो है डायरेक्टली कैप्चर नहीं कर सकते इधर क्योंकि उसमें queen capture E three king H one और बाद में जो है रुक कैप्चर्स डी फोर भी पॉसिबल है। So B capture C six के बाद क्वीन सी वन। सो अब हमारी थ्रेट है, हम यहाँ पे मारेंगे भी सही और साथ साथ जो है क्वीन कैप्चर सी सिक्स की भी थ्रेट है। और इस पोजीशन में आप क्या कर सकते हो, माइट भी आप जो है यहाँ पे रुक ई फाइव खेल सकते हो, बट उस केस में हम जो है सिंपली उधर रुक को कैप्चर कर सकते हैं या फिर पहले जो है वो queen capture C six check दे सकते हैं और उसके बाद जो है उस रुक को कैप्चर कर सकते हैं। सो ऑल इन ऑल हमारे पास एक एक्स्ट्रा पॉइंट तो रहेगा ही। So queen to C one के बाद एक्चुअली Emanuel Lasker ने रुक कैप्चर्स ऑन डी फोर खेला and now F captures on E three. So आपके रुक पे भी अटैक है। सो यहाँ पे से आप जो है रुक टू डी सिक्स करते हो एंड पॉन को सेव करने की ट्राई करते हो, but then rook captures F seven. White का रुक जो है वो सेवन्थ रैंक पे काफ़ी अच्छा एक्टिव है। So F captures on E three के बाद Emanuel Lasker ने रुक टू डी सेवन खेला and now queen captures on C six. और इस पोजीशन में दोस्तों rook to C seven possible ही नहीं है, अदरवाइज यहाँ पे जो है ब्लैक के किंग पे काफ़ी ज़बरदस्त अटैक आ सकता है। मैं आपको एक फास्ट फॉरवर्ड लाइन दिखाता हूँ। Queen eight check, king D seven, rook captures F seven check, king E six and now rook to F four. और पॉइंट यह है दोस्तों कि अगर से आप जो है रुक सी वन चेक देके बाद में queen captures on G two खेलना चाहते हो, मतलब rook C two check, king E one and queen capture G two. So आप यहाँ पे वाइट के किंग पे अटैक करना चाहते हो, बट मूव जो है वो इस पोजीशन में अब वाइट की है। सो वाइट चाहे तो यहाँ पे ऑफकोर्स क्वीन कैप्चर्स क्वीन खेल सकता है, बट नहीं, यहाँ पे जो है मैटिंग अटैक मिल रहा है वाइट को कुछ इस तरह से। Queen E eight check, queen D six, sorry king D six, rook to D four check, king C five and now queen F eight check, King B six and then queen to B eight check, और कुछ ही देर बाद जो है गेम ओवर हो जाएगी। यहाँ पे आपको जो है क्वीन टू बी सेवन खेलना फोर्स है। अगर क्वीन बी सेवन आता है देन रुक चेक और बाद में वहाँ पे क्वीन जा रही है, एंड से आप किंग सी फाइव खेलते हो but then B four check and after king C six rook to D six जो है चेकमेट हो जाती। सो नॉर्मली जब आप जो है मेजर पीसेस के साथ अटैक करते हो तब जिस बंदे की पहली मूव है, मतलब जो बंदा पहले पंच मारता है वो नॉर्मली विन होता है। So queen captures on C six के बाद गेम में जो है वो किंग टू डी एट खेला गया and now rook to F four. और इसी मूव को जो है अगर Emanuel Lasker के वर्ड में बोले तो स्प्लेंडेड मूव, मतलब Emanuel Lasker एक ऐसे थे दोस्तों कि काफ़ी जेन्युइन, राइट, और उनकी उनकी गेम अगर आप देखो तो काफ़ी अच्छे डिफेंडर भी थे, और इतने अच्छे डिफेंडर को Akiba Rubinstein ने जिस तरह से बीट किया वो सही मायनों में जो है काफ़ी अच्छा है। यहाँ पे रुक एफ फोर का आइडिया ये है कैसे अब, अब आप जो है rook to D one check देते हो but then king F two and after rook D two king E one, and से अब जो है आप queen captures on G two के लिए जाते हो, राइट। देन अगेन जो है यहाँ पे आपका अटैक जो है काफ़ी स्ट्रॉन्ग आ जाएगा। पॉइंट ये है कि उसमें रुक जो है उसमें डी फोर चेक आ जाएगा, जिसमें अगर आप कैप्चर नहीं करते हो देन आपकी जो है क्वीन चली जाएगी, मतलब आप कैप्चर करते हो तो आपकी क्वीन जा रही है, और अगर आप जो है किसी और जगह पे राइट किंग को मूव करते हो देन क्वीन चेक देगी और बाद में रुक कैप्चर्स डी टू जो है उधर पीस विन कर लेगा। मैं आपको दिखा सकता हूँ, फॉर एग्जाम्पल से आप जो है ट्राई करते हो queen captures right and then rook to D four check, और अब इस इस पोजीशन में आप क्या खेलोगे, से आप जो है इस पोजीशन में किंग जाते हो इधर, बट देन सिंपली उधर चेक एंड देन जो है रुक कैप्चर्स डी टू। इतना तो सिंपल दिख रहा है कि हम जो है रुक पूरा एक्स्ट्रा अप हो जाएंगे। सो ये पोजीशन जो है वो जस्ट कंप्लीटली विनिंग है वाइट के लिए। सो आप ट्राई करते हो किंग ई वन के बाद से क्वीन टू डी फाइव की क्वीन एक्सचेंजेस करने की, बट देन ये पोजीशन में जो है queen captures D five, rook captures D five and rook captures F seven, उधर वाइट जो है कम्प्लीटली विनिंग है। तभी भी दो पॉइंट पे अटैक है और एक्स्ट्रा दो एक्स्ट्रा पॉइंट तो अभी भी वाइट के पास है, राइट। सो इसीलिए रुक एफ फोर के बाद गेम में खेला गया F five and now queen to C five. So queen C five का आइडिया सेम है। यहाँ पे से आप जो है अभी रुक चेक देके वापस से क्वीन जी टू ट्राई करते हो तो क्या होता है, rook D one check, king F two, rook D two check, king E one and now queen capture G two, just queen to F five check और उसके बाद जो है रुक ड्रॉप हो जाएगा, right. So queen C five check के बाद queen to E seven game में खेला गया and now queen captures E seven, king captures on E seven and rook captures on F five. So दूसरा पॉइंट इसलिए दिया क्योंकि यहाँ पे Emanuel Lasker को जो है बी टू का पॉन मिल रहा है। So rook D one check, king F two, rook D two check, king F three and now rook captures on B two and now rook to F five आपके पॉन पे अटैक है। So rook to B seven खेलना फोर्स। सो अब क्या हुआ दोस्तों, रुक जो है वो पैसिव पोजीशन में चला गया। अब बात बारी है किंग की, किंग को अब जो है हम एक्टिव नहीं होने देंगे, इसलिए rook to just A six. So king को कट ऑफ किया। सो देखिए अब पोजीशन जो है वो पूरी की पूरी ब्लैक की पैसिव हो चुकी है। वाइट यहाँ से जो है आराम से खेल सकता है, अपने पॉन पुश कर सकता है, अपने किंग को जो है मूव कर सकता है। King F eight and now E four Rook c seven and now h four, g four, sorry king f seven, g four, king f eight, king f four और आहिस्ता आहिस्ता Akiba Rubinstein जो है वो अपने किंग एंड पोन आगे बढ़ाते गए। नॉर्मली एक पोन जब आपके पास ज़्यादा होता है तो वो गेम विन करना जो है काफ़ी मुश्किल होता है, स्पेशली जब Emanuel Lasker सामने हो। बट इतने बड़े दिग्गज खिलाड़ी को भी जो है जिस तरह से Akiba Rubinstein ने बीट किया दोस्तों, just mind blowing. King to e seven and now h five, h six and now king f five, king f seven and now pawn e five, rook b seven and now rook to d six, king e seven, rook a six. और यहाँ पे शायद वो फोर्टी मूव्स के जो है टाइम कंट्रोल में पहुँच रहे थे, तो इसलिए जो है कुछ मूव्स उन्होंने रिपीट की। King F seven, rook d six, king f eight and now rook to c six, king f seven और ए थ्री Akiba Rubinstein ने खेला और इस पोजीशन में Emanuel Lasker ने रेजिग्नेशन दे दिया। रेजिग्नेशन क्यों दिया दोस्तों? देखिए यहाँ पे फर्स्ट ऑफ ऑल ये रुक कहाँ पे मूव होगा, कहीं पे भी नहीं, सी सेवन पे जा रहा है, अगर d seven then pawn check और जा रहा है। सो से आप रुक ई सेवन खेलते हो but then e six check और आप मार नहीं सकते, आपको जो है किंग एफ एट या तो किंग ई एट जी एट जाना पड़ेगा या फिर king e eight. King e eight आपको एक ही मूव में मेट हो रही है और किंग जी एट जो है उधर इतना अच्छा नहीं है क्योंकि king g eight then rook c eight check, king h seven and now simply king e five और किंग जो है डी सिक्स आ रहा है और बाद में पॉन पुश हो जाएगा। सो वाइट जो है यहाँ पे टोटली विन है। सो ई सिक्स चेक के बाद से आप किंग एफ एट खेलते हो बट उस पोजीशन में rook c eight, rook e eight, rook captures, king captures और बाद में जो है king to king to e five, king to जो है वो डी फाइव और वाइट जो है वहाँ पे टोटल विन है क्योंकि उनके पास एक्स्ट्रा पॉन है, राइट। ऑफकोर्स ओपोजिशन भले ही ना हो दोस्तों बट बोर्ड पे दूसरे पॉन है, सो वाइट क्या कर सकता है कि दूसरे पॉन कैप्चर करने के लिए जा सकता है और इवन इस पर्टिकुलर पोजीशन में हम जो है king to king to e six के लिए भी जा सकते हैं, राइट। बट एनीवेज ओके गेम में sorry king to g six के लिए भी जा सकते हैं। बट गेम में ए थ्री के बाद और क्या पॉसिबल हो सकता है? एक रुक ई सेवन मैंने बोला, दूसरा था रुक टू डी सेवन, कुछ और पॉसिबल है कि नहीं? एक है ए फाइव से आप पॉन की मूव करते हो but then e six check and से किंग ई सेवन और अब जो है king to just g six, और यहाँ पे पॉन जा रहा है, इनसे आप जो है किंग एफ एट करके उस पॉन को डिफेंड करते हो but then e seven check और अगर आप अब जो है रुक से मारते हो देन रुक चेक आ जाएगा और उसके बाद क्या हो रहा है दोस्तों कि किंग जो है वो कहीं पे निकल नहीं सकता, सो रुक ई एट खेलना force and then rook captures, king captures and king captures g seven completely winning है क्योंकि दूसरा पॉन भी जो है वो जा रहा है। सो, उसी तरह से कुछ और पॉसिबल नहीं था। यहाँ पे से ई सेवन जब चेक दिया रुक से मारने के अलावा से आप जो है किंग से मारते हो देन कहना नहीं पड़ेगा, जस्ट किंग कैप्चर्स और उसके बाद दूसरा पॉन भी चला जाता। सो वाइट की पोजीशन वहाँ पे कंप्लीटली विनिंग थी। सो, इसीलिए दोस्तों किंग एफ सेवन के बाद ए थ्री जैसे ही Akiba Rubinstein ने खेला इस पोजीशन में Emanuel Lasker ने रेजिग्नेशन दे दिया। सो, दोस्तों कैसी लगी आपको Emanuel Lasker versus Akiba Rubinstein की ये गेम? आई होप ये गेम और मेरा वीडियो दोनों ही आपको काफ़ी पसंद आया होगा। पसंद आया तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक दीजिए और अपनी कमेंट देना बिल्कुल ना भूलें। धन्यवाद, जय हिंद, बाय बाय।